हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में मैं आपको यह बताने जारा हूं कि कैसे आप अपने वीवो Y73 Android वाइल फोन में आप जो है आपको sound case page में नीचे आना है और यहां पर आपको जो है यह notification ringtone का यह option मिल जाएगा ठीक है इस option पर आपको सेलेक्ट करना है अब यहां पर आपका notification ringtone का page open होगा इसमें आपको जो है यह mute का option मिलता है mute के option के ठीक सामने इस circle दिया हूँ है इसे select करेंगे तो आपका यह notification ringtone है यह आपका disable हो जाता है यानि कि mute हो जाता है अब यह notification ringtone जो है disable होने के बाद काम कैसे करता है यह मैं आपको बता जेता हूँ तो जब भी आपके mobile phone पे कोई भी notification receive होगा ठीक है तो आपका notification कोई भी sound create नहीं करेगा वो silently आपका receive होगा आपके phone में ठीक है तो यह setting जो है notification ringtone setting disable करने के बाद कुछ इस तरीके से काम करती है ठीक है आपके Vivo Y 73 Android mobile phone में ठीक है अब मैं आपको जो है इस setting को ढूंडने का एक shortcut तरीका बता देता हूँ कि कैसे आप notification ringtone setting को shortcut तरीके से अपने mobile phone में क notification ringtone ठीक है जो setting का name है वो आपको यहाँ पर पूरा type करना है ठीक है notification ringtone तो आपको नीचे की side option show हो जाएगा notification ringtone का जब यह option show हो जाएगा तो आपको इससे select कर लेना है इससे होगा क्या कि आपका mobile phone आपको direct इस setting में लेकर आजाता है और इस setting को highlight करके दिखाता है जैसे मेरा mobile phone जो है इस setting को highlight करके दिखा रहा है ठीक है तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका बता दिया है notification ringtone setting को ढूंडने का आपके vivo y73 android mobile phone में